नींबू से करें प्रचंड vashikaran. जी हाँ, नींबू के vashikaran का कोई तोड़ नहीं है। एक बार किया, बस वो शख्स सारी उम्र के लिए सिर्फ आपका होकर रह जाएगा। नमस्कार दोस्तों, आजकल हर इंसान किसी न किसी समस्या से जूझ रहा है। कोई किसी से नाराज़ है तो कहीं पारिवारिक तनाव की समस्या, किसी न किसी प्रॉब्लम में हर इंसान जीवन जी रहा है। लेकिन आज मैं आपकी हर समस्या का समाधान लेकर आई हूँ और एक ऐसा उपाय जो बहुत सिद्ध और सरल है, जो आपकी दुख को खुशी में बदल देगा। जी हाँ, एक ऐसा प्रचंड टोटका लेकर आई हूँ, बिल्कुल वैसा ही करेगा जैसा आप चाहोगे, जिस पर vashikaran किया जाएगा। एक सरल विधि और एक बीज मंत्र, बस इसके माध्यम से आप अपनी हर समस्या का समाधान करवा सकते हैं। आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं कि ये बीज मंत्र कितना शक्तिशाली है। इसके प्रयोग मात्र से ही आपका प्यार या स्त्री या पुरुष जिसको आप पाना चाहते हैं या वश में करना चाहते हैं, आपके लिए तड़पने लगेगा। आइए अब आपको बताती हूँ कि आखिर आपको करना क्या है। सबसे पहले आपको जिसे वशीभूत करना है उसकी एक फ़ोटो को आपने लेना है और फ़ोटो को सामने रखकर आंखें बंद करके उसका ध्यान करें, जिस भी भगवान को आप मानते हैं उनका। और फिर नींबू लें और उस पर उसका नाम लिखें जिसको आपने वश में करना है। फिर उस नींबू को हाथ में लेकर एक मंत्र का 21 बार जाप करना है। जाप ऐसे करना है कि एक बार मंत्र का जाप करें, फिर नींबू पर फूंक मार दें, ऐसे ऐसे लगातार 21 बार करना है। फिर नींबू और फोटो को साथ में लपेटकर किसी नदी या बहते हुए पानी में बहा दें। बस 24 घंटे में वो इंसान आपका हो जाएगा और आपका कहना मानने लगेगा। लेकिन दोस्तों, ये जो मंत्र है वो सबके और नाम राशि के हिसाब से अलग अलग होते हैं। और साथ ही दोस्तों, ये vashikaran है, आप हमारे स्पेशलिस्ट की सलाह और निगरानी में ही करें। तो vashikaran करने से पहले एक बार गुरुजी रामजोगी जी को कॉल अवश्य ही कर लें। आपकी स्क्रीन पर नंबर गुरुजी रामजोगी जी का चल रहा है, दिख रहा होगा आपको। राशि और नाम के अनुसार वाला सिद्ध मंत्र इनसे प्राप्त कर सकते हैं। और एक बार vashikaran करने से पहले गुरुजी रामजोगी जी से बात करके सलाह ज़रूर ले लें, क्योंकि आपकी ज़रा सी भी गलती आपके प्यार को आपके पास लाने की वजह आपसे दूर भी कर सकती है। लेकिन ये vashikaran इतना प्रचंड है कि अगर सही तरीके से और गुरुजी रामजोगी जी की निगरानी में किया गया तो आपका प्यार आपसे कभी भी दूर नहीं होगा और आपका हर वो काम जो नहीं हो रहा था या किसी ना किसी वजह से रुका हुआ था, इस विधि को सही प्रकार से करने के बाद ज़िंदगी में कभी कोई रुकावट नहीं आएगी। और अगर आप कहीं दूर रहते हैं और ये विधि आप नहीं कर पा रहे हैं तो बिल्कुल भी परेशान ना हों, ये विधि गुरुजी रामजोगी जी से भी आप करवा सकते हैं। जय माता दी दोस्तों, फिर मिलेंगे, पर अभी चलते हैं इस कामना के साथ कि आपके जीवन का हर दुख दूर हो जाए।